Flight Kitchen, Kapadia Airlines कहकर एक बड़ा Airlines का कम्पनी था, उसका मालिक का नाम था राजेश Kapadia, उनके पास बहुत सारे हवाई जहाज थे हर साल कम्पनी का फाइदा को देखकर, Kapadia बहुत खुश होता था लेकिन कुछ साल के बाद, अगरवाल Air Lens कहकर और एक हावाई जहाज का कम्पनी बुकाबला के लिए आये थे तब उस साल में आया नुक्सान को देखकर, Kapadia बहुत घबरा गया तबी Kapadia का साले जी लड़ू गाउं से आया लड़ू क्या हुआ है, हमारा Air Lens नुक्सान में चला गया है कहकर सुना क्यों जी जाजी, मैं कुछ साला दो क्या कूछा, तब Kapadia अरे बाबू, तुझे एक प्रनाम, तुम तुरंद इधर से चले जाओ, असल मैं बहुत टेंक्शन में हूँ कहा, तब Kapadia की पत्नी ये क्या है जी, घर आये मैंमान को ऐसे अपमान करते हो, ऐसे किया तुम मैं नहीं मानूंगी बोली, तब लड़ू अरे जाने दो दीदी, जी जाजी तो कुछ टेंक्शन में है, इसलिए ऐसा बात कर रहे है देखो जी, जाजी, असल में हमारा कंपनी को नुक्सान क्यों हो रहा है, ये जानना है तो, हम खुद हमारा हवाई जहाज में घुमेंगे, तो ही पता चलेगा तब लोग क्यों नहीं आ रहे है, वो भी पता चलेगा, एक बात सोच लीजिए कहा, तब कपाडिया को वो सलाह बहुत अच्चा लगा ऐसे दोनों उनका हावाई जहाज में चड़े, लोगों को अवलोकन करने लगे एर होस्टर सब लोगों को फुड और ड्रिंक सर्फ कर रही थी, तब एक आदमी ये क्या है मैडम जी, ये कॉफी है, छी छी, इतना थंदा है, फ्लाइट चार्जेस तो बहुत लेते हैं, और ऐसा गडिया थंदा कॉफी देते है, भुख कहा, और एक आदमी प्लेट को फेंक कर, छी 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 छी, ये बिर्यानी तो बिल्कुल गरम नहीं है, इसमें तुकडे बिल्कुल उबाले नहीं है, च्या, और एक बार इस एरलेंस में चड़ा, तो मेरा चपल से अपने आपको मारना होगा कहा, ये देखकर लड़ू जी जाजी, अब समझ में आया, हमारा फ्लाइट्स में खाना अच्छा नहीं है, इसलिए कोई भी नहीं चर रहे है, पहला हमारा फ्लाइट्स में किच्चन का सेतब बदलना होगा, गरमा गरम खाना लोगों को परोशना होगा कहा, तब कपाड यार, हम पहले पका हुआ खाना को फ्लाइट्स में माइक्रो ओवन में गरम करके ही तो दे रहे है न, गरम तो दे रहे है न, कहा, तब लड़ू वही गलती हो रहा है जी जाजी, लकडी के चूले पर मटके में बनाया गया खाने का स्वाद, बर्तन में गैस्टों के उपर पकाएंगे तो मिलेगा क्या, इसलिए अब से हमारा फ्लाइट्स में लाइव किचन का इंटरजाम करेंगे, हमारा मेनू को फिंक कर, लोग जो पू उठाकर फ्लाइट्स के पास आ रहे थे, उनके साथ कपाड्या और लड्डू भी थे, उदर पाइलेट उनको रोक कर, ये क्या है लड्डू जी, गैस सिलेंडर और स्टव जैसे हवाई जहाज में प्रिवेश नहीं है, ये बहुत खत्रा है, ये बात आप बताईए कपाड ये हमारा फ्लाइट है, हमारा मर्जी से जो चाहिए वो चड़ाएंगे, ज्यादा बात किया, तो तुम्हें नो क्रिशे निकाल देंगे, हटो रस्ते से, कहकर डांटा, ऐसे फ्लाइट के अंदर किचिन सेटप किया, ऐसे फ्लाइट हवा में उड़ने लगी, लड्डू य कहा, तब एक यात्रिक, अरे वा, ये सच है क्या, ऐसे मैंने कहीं भी नहीं देखा, न सुना, मुझे एक चिकन कबाब चाहिए, पूचा, तब एक औरत, मुझे गर्मा गरम चिकन नूडल्स चाहिए, पूची, एक बच्ची, मुझे चिकन मोमस चाहिए, पूची, एक बच कर बहुत पुछ सुक से खाना पकाने लगा चैनीज के स्टाइल में कडाई को पुड़ा उड़ा कर खाना पकाने लगा इतने में आग बढ़कर गैस सिलंडर पर जाकर गिरा बस वो गैस सिलंडर फट गया तब पूरा फ्लाइट में धुआ फैल गई और वो फ्लाइट संतुलन खोकर उड़ने लगी अंदर सब लोग घबरा कर डर के मारे चिलाने लगे हे भगवान हमें बचाओ कहकर चिलाने लगे ऐसा वो हवाई जहां दुआ से भरके एक जंगल में लैंड हुई नीचे उतरने के बाद सारे लोग लड़ू को पकड़ कर खूब पीटे ऐसा लड़ू और कपाडिया जेल में चिलेगे जेल में लड़ू आप बिलकुल छिंता मत करो जिजा जी बाहर जाने के बाद आपको मैं और एक अच्चा सला देता हूँ कहा तब कपाड़ या कहकर लड़ू को पकड़ कर खूब पीटा